नमस्कार, NEXT9NEWS देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। राजस्थान में जहां एक ओर भारतीय जनता पार्टी इस बात पर अभी तक फैसला नहीं ले पाई कि आखिरकार मुख्यमंत्री पद किसे सौंपा जाए, तो वहीं कांग्रेस भी अब अपनी हार पर चिंतन मंथन करती नजर आ रही है। इसी के साथ इस बात पर भी अब रणनीति बनाई जा रही है कि आखिरकार राजस्थान में NetaPratipaksh का पद किसे सौंपा जाए। नाम कई सारे हैं लेकिन फैसला अभी कांग्रेस कर नहीं पाई है। अगर बात करें NetaPratipaksh की तो आपको बता दें कि इस पद को लेकर कई नाम हैं, जैसे कि ashok gehlot, sachin pilot, गोविंद सिंह डोटासरा, शांति धारीवाल। लेकिन अगर बात करें ashok gehlot की तो वो अब इस पद पर नहीं आ सकते क्योंकि वो पहले ही तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं और ऐसे में मुख्यमंत्री से किसी नीचे पद पर शायद वो काम ना करें। शांति धारीवाल की अगर बात की जाए तो सोनिया गांधी उनसे काफी ज्यादा नाराज रह चुकी हैं। पहली सूची में भी उनके नाम को लेकर सोनिया गांधी ने नाराजगी जाहिर की। और अगर तीसरे नाम का जिक्र किया जाए गोविंद सिंह डोटासरा, तो इस वक्त पेपर लीक स्कैम के चलते जांच एजेंसियों की रडार पर है। ऐसे में अब सचिन पायलट ही इकलौते ऐसे नेता बचते हैं जो किसी भी तरह के विवाद से पूरी तरह से दूर हैं और शायद अब NetaPratipaksh पद सचिन पायलट को मिल सकता है। इन दिनों देखा जा रहा है कि जब से कांग्रेस की हार राजस्थान में हुई, ashok gehlot से पार्टी हाईकमान काफी ज्यादा नाराज है। कई बैठकों में उन्हें शामिल तक नहीं किया गया और अब ये लग रहा है कि सोनिया गांधी, जिनका झुकाव हमेशा ashok gehlot की तरफ देखा गया, राजस्थान में मिली करारी हार के बाद अब वो भी सचिन पायलट पर ज्यादा भरोसा जाहिर करती हुई नजर आ रही है। सोनिया गांधी के जन्मदिन के खास मौके पर भी देखा गया कि सचिन पायलट जिस तरीके से उन्हें जन्मदिन की बधाई देते हुए नजर आए और अब ऐसे में माना जा रहा है कि कांग्रेस को मिली हार का फायदा सचिन पायलट को हो सकता है। ये देखना काफी अहम होगा कि क्या वाकई में अब NetaPratipaksh का जो पद है वो सचिन पायलट को मिलता हुआ नजर आ सकता है। RahulGandhi हो, मल्लिकार्जुन खड़गे हो या प्रियंका गांधी, वो पहले ही सचिन पायलट के समर्थन में थे, लेकिन अब ashok gehlot की सरकार गिरने के बाद सोनिया गांधी का भी समर्थन सचिन पायलट के पक्ष में जाता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में देखना काफी अहम होगा कि क्या तमाम बैठकों के बाद अब NetaPratipaksh पद सचिन पायलट को मिलता हुआ नजर आएगा या नहीं। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।